Hello friend, welcome to our channel. आपका हमारे इस चैनल पे स्वागत है। बात करेंगे uh, हम इस वीडियो में D.El.Ed 2016 के एंट्रेंस टेस्ट पेपर की, जिसका सारे एक्सप्लेनेशन के साथ मैं लेकर के आया हूँ। यह है मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी manuu का क्वेश्चन पेपर है, जिसमें D.El.Ed का सॉल्व किया हूँ मैं। अगर आप हमारे इस चैनल पे नए हैं Gs Touch पे, तो सबसे पहले आप सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबा दें। ये D.El.Ed 2016 का क्वेश्चन पेपर है जो आपके 2020 के एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट होगा। आप Gs Touch पे नए हैं तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबा दें, क्योंकि जितनी भी नोटिफिकेशन आएगी वो आप तक सबसे पहले पहुंचे, तो आप नोटिफिकेशन ऑन कर लें। चलिए हम बात करेंगे कि किस तरीके से हम सॉल्व किया है, किस तरीके से मैंने उस पर एक्सप्लेनेशन किया है, किस तरीके से सारी चीज़ें हैं। ठीक है, तो हम इसे पहले हम दिखाते हैं कि कैसे हम करते हैं, इस बारे में हम बात करेंगे। चलिए क्वेश्चन पेपर मैं सामने आपके लेकर के आता हूँ। ये आपका क्वेश्चन पेपर है, मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी D.El.Ed manuu। ये दो सौ मार्क्स के होते हैं, निशानात 200, वक्त 2 घंटे का होता है आपके पास। हॉल टिकट नंबर इसमें आपको फिलअप कर लेने होंगे और आपको क्वेश्चन मिल जाएगा। ठीक है, रिटर्न। अब इसमें किस तरीके से कितने कितने होते हैं वो मैं बताता हूँ आपको। इसमें चार हिस्सों में ये क्या तो चार हिस्सों में होगा। ये हिस्सा अलिफ होगा वो जनरल नॉलेज आम मालूमात होगा, जनरल उर्दू होगा आपका, जनरल अंग्रेजी होगा, और हिस्सा बी जो होगा वो तदरीसी रुझान और जहनी सलाहियत होगा। अब इसमें कौन कितने होते हैं, आम मालूमात आपके 20 नंबर के होंगे, जनरल उर्दू 10 नंबर के होंगे, जनरल अंग्रेजी 10 नंबर के होंगे, और टीचिंग एप्टीट्यूड जो होगा वो 30 नंबर का होगा, और आ, और ये जहनी सलाहियत जो होगा ये 30 नंबर का होगा। ठीक है, 30 30 60 20 80 और 20 100 नंबर के होंगे। ठीक है, इसमें जो सारे सवालात ओ एम आर सीट पे होंगे, 100 सवालात A B C D option होगा, ओ एम आर सीट होंगे। ठीक है, आपके पास आपके अंदर यहाँ पर आपको देखना होगा कि किस तरीके से मैंने सॉल्व किया है, इसमें कैसे कैसे है वो मैं दिखा देता हूँ। फर्स्ट क्वेश्चन आप हिस्सा अलिफ पार्ट वन पे आएंगे। हिस्सा अलिफ part one general knowledge. First question है, भारत के दस्तूर का मेमार किसे कहा जाता है? मतलब दस्तूर का मेमार मतलब आइन का father. Who is the father of Indian constitution? भारतीय संविधान का जो मेमार है, फादर है, उसे वो पिता है भारतीय संविधान का, वो किसे कहा जाता है? ए ऑप्शन है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, बाबा साहेब अंबेडकर, मौलाना आज़ाद और पंडित नेहरू। आपको मैं बता दूं कि भीमराव अंबेडकर, बाबा साहब अंबेडकर को फादर ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन कहा जाता है, भारत के दस्तूर का मेमार। अब भारत के दस्तूर का मेमार आइन की बात है, तो आईनी आइन बनने में कितना साल लगा था? 2 साल 11 महीना और 18 दिन लगा था। ठीक है, हम आ, कह तो अपने इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन को, भारतीय संविधान को, दस्तूर भारत के दस्तूर को, भारत के आइन को हमने बहुत सारे कह तो मुल्कों से बोरो किया है, उधार लिया है हमने बहुत बहुत सारे मुल्कों से। तो ये कौन कौन सी जगहों से लिया है? मैंने साउथ अफ्रीका से लिया है, आ, क्या तो अमेरिका से लिया है, रशिया से लिया है, नीदरलैंड से लिया है, ऑस्ट्रेलिया से लिया है, ब्रिटेन से लिया है। तो इन सब जगहों से मैंने बोरो किया, उसे उधार लिया है, समझे। तो ये भीमराव अंबेडकर कहे तो दस्तूर के मेहमान कहलाते हैं। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद पहले राष्ट्रपति थे और मौलाना अबुल कलाम आज़ाद पहले वज़ीर तालीम थे भारत के, और पंडित नेहरू पहले प्रधानमंत्री थे, ठीक है। अब बात करेंगे मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी का क़याम कब अमल में आया, यह अमल में कब आया? तो ये 1998 में मौलाना अबुल कलाम आज़ाद यूनिवर्सिटी कायम होता है। और ये टोटल अगर आपसे पूछा जाए कितने सौ एकड़ में है, तो 200 एकड़ में मौलाना अबुल कलाम आज़ाद यूनिवर्सिटी बसी हुई है, ठीक है। अब बात करेंगे भारत में वज़ारत तालीम को अब क्या कहते हैं, मतलब वज़ारत तालीम जो है, जिसके वज़ारत तालीम है वो क्या कहा जाता है, अब क्या कहते हैं उसे? वज़ारत बराए फ़रोग़ इंसानी वसाइल, वज़ारत तालीम, वज़ारत तालीम व तरबियत और वज़ारत इंसानी वसाइल। तो अब इसे क्या कहा जाता है? तो वो कहा जाता है वज़ारत बराए फ़रोग़ इंसानी वसाइल, M H R D minister, ministry of human resource development, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आ, हमारे मुल्क का तर्ज हुकूमत कैसा है? हमारा मुल्क किस तरीके से हुकूमत, कौन सा हुकूमत हमारे मुल्क के अंदर है? आमिराना, जमहूरी, डिक्टेटरशिप, बादशाही। तो हमारा मुल्क जो है वो जमहूरी है। अब जमहूरी कहते किसको हैं? वो मुल्क जहाँ अगर वहाँ के वहाँ के चुना जाए, वहाँ का जो रूलर है वहाँ चुना जाए, उसे जमहूरी मुल्क कहते हैं, जमहूरी कहलाता है। आमिराना जहाँ पैसों वालों का बोलबाला होता है। डिक्टेटरशिप तानाशाही आप देख सकते हैं नॉर्थ कोरिया में। और बादशाही, बादशाह जहाँ बादशाह रूल करता है, जैसे सऊदी अरबिया, तो ये सब प्रिंस सब हुए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जापान के शहरों हिरोशिमा और नागासाकी पर एटम बम किस जंग में गिराया गया? कौन सी जंग थी, जंग अजीम थी जिसमें एटम बम गिराया गया था? जंग आज़ादी, जंग अजीम अव्वल, जंग अजीम दोम, इनकलाबी रूस। जंग अजीम दोम जो हुआ था 1944 से 48 के बीच हुआ था, ठीक है। और जंग अजीम अव्वल 1914 से 18 तक हुआ था, ठीक है। तो ये जंग अजीम दोम 1945 में ही जो 44 से 48 के बीच चल रहा था, तो 1945 में नागासाकी और क्या है तो हिरोशिमा पर एटम बम गिराया गया था। वो कौन से जंग अजीम थे? तो जंग अजीम दोम में, ठीक है। मजलिस अक़वाम, लीग ऑफ नेशंस का क़याम किस जंग के बाद अमल में आया? मजलिस अक़वाम अमल में कब आया था? तो मजलिस अक़वाम जो अमल में आया था वो आया था जंग अजीम अव्वल के बाद। कब आया था? 1914 के बाद। जंग अजीम 1914 से 18 तक चला था। उसके बाद मजलिस अक़वाम लीग जो लीग ऑफ नेशन है वो अमल में आया था, ठीक है।
सर सैयद के जारी करदा उस रिसाले का नाम बताएं, मतलब वो रिसाला कौन सा है जो सर सैयद ने जारी किया था, बताएं। जवाब जो अब अलीगढ़ यूनिवर्सिटी से शाये होता है, मतलब वो जो स्टार्ट हुआ था वो सर सैयद ने स्टार्ट किया था, लेकिन अब कहाँ से शाये होता है? आ, मौलाना आ, मौलाना ये सर सैयद अहमद खान के बाद तो ये अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी अब उसे शाये करती है। वो कौन सा है? तो वो तहज़ीबुल अखलाक उन्होंने स्टार्ट किया था, तहज़ीबुल अखलाक ये सर सैयद अहमद खान ने जारी किया था, तो आ, इसे अब अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी शाये करती है। अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी का क़याम 1875 में हुआ। अब इसका क़याम किस वायसराय ने किया? लॉर्ड लिटन ने किया था। किसने किया था? लॉर्ड लिटन ने किया था। इससे पहले AMU को पहले M O U M O M A O से नाम जाना था, मोहम्मद एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज के नाम से जाना जाता था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के भारत में ज़राअत का इन्हिसार बड़ी हद तक किस पर है? दरियाए पानी, मानसूनी बारिश, ज़ेर ज़मी पानी, नहर। मानसूनी बारिश पर कह तो इन्हिसार, ये भारत में ज़राअत के इन्हिसार बड़ी हद तक है, इस पर ही मुनहसर है, मानसूनी बारिश बारिश पर ही मुनहसर है। दुनिया की बुलंद तरीन चोटी माउंट एवरेस्ट किस पहाड़ पर वाक़ है? कौन से पहाड़ पर वाक़ है? माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई जो है वो अट्ठासी सौ अड़तालीस मीटर है। कितना है? अट्ठासी सौ अड़तालीस मीटर है। और ये माउंट एवरेस्ट है, तो माउंट एवरेस्ट कहाँ है? हिमालय के है, सतपुरा है, मगरबी घाट है, का कोहे आल्पस है, तो ये हिमालय पहाड़ की है। ठीक है, एक आता है के टू, कंचनजंग के टू आता है। ठीक है, ये इंडिया की सबसे ऊंची चोटी है और हिमालय जो वो नेपाल में है। ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस कानून के ज़रिए हम हुकूमती इदारों से मालूमात हासिल कर सकते हैं? हुकूमती इदारों से हम किस कह तो कानून के ज़रिए हम कौन सा कानून के ज़रिए हम हुकूमत हुकूमती इदारों से मालूमात हासिल कर सकते हैं? दस्तूर हिंद, लाजमी और मुफ्त तालीम का हक़, कानून हक मालूमात और कानून राजदारी। तो हम ये जो मालूम करते हैं वो कानून हक मालूमात क्या है? कानून हक मालूमात जो होता है हुकूमती इदारों से मालूमात होती है। ठीक है, हमारे मुल्क के मौजूदा सदर जमहूरिया कौन है? आ, उस वक्त की बात है तो वो प्रणब मुखर्जी थे, लेकिन अगर 2020 की हम बात कर लें तो रामनाथ कोविंद है। कौन है? रामनाथ कोविंद है। वाइस प्रेसिडेंट कौन है? वेंकैया नायडू है। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हैं। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह है। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन है। ठीक है नहीं, इन सब तरीके से आप याद कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तवानाई का सबसे बड़ा ज़रिया जिसे हम इस्तेमाल नहीं कर पाते हैं, तवानाई कौन सी है? आबी तवानाई, जौहरी तवानाई, हवा की तवानाई या फिर शमसी तवानाई। तवानाई का सबसे बड़ा ज़रिया कौन सा है? तो ये कौन सा है? ये सबसे बड़ा ज़रिया तवानाई का कौन सा है? वह है आबी तवानाई होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आलमी हिद्दत ग्लोबल वार्मिंग के अहम वजह कौन सा है? कोयला जलना, एटम बम, रकाजी ईंधन या फिर लकड़ी जलना। तो ये ग्लोबल वार्मिंग जो है वो रकाजी ईंधन जो है उसके बारे में, ठीक है, ग्लोबल वार्मिंग का अहम वजह है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, माहौलियाती में गैर मामूली तब्दीलियों के लिए कौन जिम्मेदार है? माहौलियाती में गैर मामूली तब्दीलियों के लिए ज़िम्मेदार कौन है? तो गैर मामूली तब्दीलियों के लिए ज़िम्मेदार ये है, माहौल है, कुदरत है, इंसानी आमाल है या फिर सनफ़ी आमाल है, ये कौन है? तो इसमें जो है वो है इंसानी आमाल। क्या है? माहौलियाती की गैर मामूली तब्दीली के लिए ज़िम्मेदार कौन है? इंसानी आमाल। इंसानी आमाल क्या गैर मामूली तब्दीली मतलब जिसे तब्दील नहीं होना क्या, तो माहौलियात हमारा ना टाइम टू टाइम चेंज होता रहता है, वो भी इंसानों के अमल से चेंज हो जाता रहता है, कभी कभी समाज से इंसान के अमल भी चेंज होते हैं, तो वो माहौलियाती चेंजिंग इंसानी अमल से ही होता है। किताब विंग्स ऑफ फायर के मुसन्निफ़ कौन है? Who is the writer of Wings of Fire? Wings of Fire किसने लिखी? A P J Abdul Kalam, मौलाना आज़ाद, अल्लामा इकबाल, गालिब। तो ए पी जे अब्दुल कलाम ने विंग्स ऑफ फायर लिखी। मौलाना सॉरी ए पी जे अब्दुल कलाम की एक और है विज़न 2020, विज़न 2020 है, ठीक है, इन्होंने भी ए पी जे अब्दुल कलाम ने लिखा था। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद का गुबार खातिर है, ठीक है, क्या तो तहज़ीबुल और पेपर भी है मौलाना आज़ाद की एक, वो मैं याद नहीं आ रहा मुझे, ठीक है। अल्लामा इकबाल की बाल जिब्रील है, गालिब की बहुत सारे मुसन्निफ़, बहुत सारी किताबें लिखी इन लोगों ने, आप याद कर लेंगे जो इंपॉर्टेंट होंगे। ज़ैल में कौन सी तसनीफ़ अबुल कलाम आज़ाद की है? देखिए, तर्जुमुस्सना, तारीख़ फ़रिश्ता, तर्जुमान, गुबार खातिर। तो गुबार खातिर ये मौलाना अबुल कलाम आज़ाद की है, ये सबसे इंपॉर्टेंट है इनकी किताब, मैंने अभी बताया था आपको, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एन सी ई आर टी का पूरा नाम क्या? What is the full form of N C E R T? New Conception in Education and Research, National Council for Educational Research and Training, National Council for Teacher Education, New Council for Education and Research. तो इसका अब मैं बता दूं आपको कि जो सही है वो बी ऑप्शन करेक्ट है, National Council for T Education Research and Training, ये ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एन सी ई आर टी की स्थापना कभी आप कमेंट में लिखकर बताएंगे। मिर्ज़ा असदुल्ला खां गालिब किस ज़बान के शायर थे? इबरानी, उर्दू, तुर्की और कहते हो अरबी। तो ये जो शायर थे वो बिल्कुल आप जान सकते हैं कि उर्दू के शायर थे, ठीक है, इन्हें फ़ारसी और उर्दू आती थी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का कौमी खेल कौन सा है? आपको मालूम है कि हॉकी हमारा राष्ट्रीय खेल है, कौमी खेल है, ठीक है। क्रिकेट, खो खो, कबड्डी, ये सब अलग अलग देशों के हैं, ठीक है ना। जैसे बैडमिंटन मलेशिया के हैं, क्रिकेट ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड, इन सब के क्रिकेट हैं। आदम तशद्दुद, अहिंसा, नॉन वायलेंस किस कौमी रहनुमा की देन है? अब एकदम आपके जहन में ये आंसर आ गया होगा कि मोहनदास करमचंद गांधी ने ही कहा था नॉन वायलेंस, हम विदाउट वायलेंस के हम लड़ाई लड़ सकते हैं। अदम तशद्दुद अगर देन है किसी की, वो कौमी रहनुमा है मोहनदास करमचंद गांधी। मौलाना आज़ाद, मोतीलाल नेहरू और लोकमान्य तिलक, इन लोगों में कोई नहीं। मोतीलाल नेहरू पंडित जवाहरलाल नेहरू पहले प्रधानमंत्री के क्या तो फादर हैं, ये बहुत बड़े वकील थे। ये टोटल 20 क्वेश्चन रहा उसमें। अब बात करेंगे जनरल उर्दू की, जिसमें 10 क्वेश्चन आपके लिए होगा। जिस जुमला में सिर्फ एक फ़ाइल हो उसे क्या कहते हैं? फ़ाइल और फ़ाइल। फ़ाइल होता है काम करने वाला और फ़ाइल जो होता है जिस जिस पर काम किया जाए, ठीक है। तो इस जुमले में सिर्फ एक फ़ाइल हो उसे क्या कहते हैं? जो एक फ़ाइल सिर्फ एक काम करता है उसे हम क्या कहते हैं? तो उसे हम कहते हैं मुफरिद जुमला। क्या कहते हैं? मुफरिद जुमला कहते हैं। आलिम की जमा क्या होगी? आलिम की जमा जो होगी वो उलमा होगी, ठीक है। आलिम की जगह उलमा। हमद किसे कहते हैं? तो हमद हुजूर की तारीफ़ में कही गई नज़्म, इमाम हुसैन की तारीफ़ में कही गई नज़्म, बीबी फ़ातिमा की तारीफ़ में कही गई नज़्म और अल्लाह ताला के तारीफ़ में कही गई नज़्म। तो ये आपको पता है कि हुजूर अल्लाह की तारीफ़ अल्लाह की तारीफ़ में कही गई नज़्म को हम हमद कहते हैं और हुजूर की तारीफ़ में कही गई नज़्म को हम नात कहते हैं, ठीक है। अब यह हमद नज़्म किसको कहते हैं? नज़्म उसको कहते हैं जो मुनज़्ज़म तरीके से पेश किया जाए, जिसमें एक कहते तो मोती के लड़ी जैसे पिरोई जाए जिस नज़्म को, वो जिस शेर को, उसे नज़्म कहते हैं। मतलब यक बायक एक ही चीज़ के कहते तो तारीफ़ करता हुआ चले। फ़ुक़दान के मानी क्या है? फ़ुक़दान किसे कहते हैं हम? तो फ़ुक़दान के मानी है ज़्यादती, कमी, बराबरी, इनमें से कोई नहीं। तो फ़ुक़दान का माने कमी होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से इनमें कौन उर्दू के मशहूर नावल निगार हैं? मशहूर उर्दू के नावल निगार कौन है? मुंशी प्रेमचंद, गालिब, सर सैयद अहमद ख़ां या फिर शिबली नौमानी। तो आ, पता होना चाहिए आपको कि मुंशी प्रेमचंद जो है वो बस मशहूर नावल निगार थे। सर सैयद अहमद ख़ां को सादा नसर का बानी कहा जाता है, ठीक है। शिबली नौमानी वो अलग हैं। तो भारत के नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के वाहिद उर्दू ज़रिए तालीम ज़रिए तालीम यूनिवर्सिटी कौन है? Delhi university, Delhi university, Aligarh Muslim university, Aligarh Urdu university, मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू। मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी भारत की वाहिद उर्दू ज़रिए तालीम है। मुअन्नस की ज़िद क्या होगी? मुज़क्कर, नामुअन्नस, मुडक्कर, कोई भी नहीं। मुअन्नस की ज़िद जो होगी उल्टा, ज़िद मतलब उल्टा, अपोजिट, तो ये मुज़क्कर होगा, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, रुबाई में कितने मिसरे होते हैं? एक, तीन, चार, पाँच। रुबा मतलब होता है चार, रुबा मतलब चार होता है, तो रुबाई में चार मिसरे होते हैं। सी ऑप्शन करेक्ट है। जहाँ है तो जहाँ है, इसका मतलब होता है क्या होता है? जहाँ है तो जहाँ है, दुनिया में जानदार रहते हैं, जान की कीमत जहाँ से ज़्यादा है, जान से बढ़कर कुछ नहीं, जान की कोई कीमत नहीं। तो जहाँ से बढ़कर कुछ भी नहीं हो सकता, जहाँ है तो जहाँ है, इसका मतलब हुआ। ये एक प्रोवर्ब है, मुहावरा है। मुझे अपने वतन से मोहब्बत है, इस जुमले में कौन सा लफ्ज़ गलत है? मुझे अपने वतन से बहुत मोहब्बत है, ये बिल्कुल गलत है, हैं गलत होगा, है होगा, ठीक है। अब देखेंगे उमूमी अंग्रेज़ी, जनरल इंग्लिश की बात करेंगे, जो आपके दस क्वेश्चन होंगे। स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है find right meaning of life style. Life style मतलब ज़िंदगी जीना, तो ये कौन है? Fashion, way of living, life saving, style of cloth. तो ये वे ऑफ लिविंग, ये लाइफ स्टाइल के राइट मीनिंग है। I am dot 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 to go to to go school, तो क्या होगा इसमें? गोइंग, गॉन, वेंटिंग, फ्रॉम। अब इसमें मैं बता दूं आपको कि I am के बाद वी फोर लगेगा, गोइंग हो जाएगा, I am going to school, मैं घर जा रहा हूँ, यह प्रेजेंट कंटिन्यूअस है, ठीक है। अगर यहाँ पे वाज लगा होता, वी फोर लगाते तो वो पास्ट कंटिन्यूअस हो जाता। इसमें हम बात करेंगे गॉन हो जाता है, सेकेंड फॉर्म हो जाता है, go went, go went gone, ये थर्ड फॉर्म हो जाता है गो का। वेंटिंग होगा नहीं, फ्रॉम होगा नहीं, ठीक है, ये ऑप्शन राइट है। She is my father, which is the wrong word. She is my father बिल्कुल नहीं, फादर एक आ, क्या तो फादर एक मुज़क्कर है। अब मुज़क्कर के लिए हम यूज़ करते हैं वो ही यूज़ करते हैं, क्या याद करते हैं? मेल के लिए हम ही यूज़ करते हैं, तो यहाँ पे शी बिल्कुल रॉन्ग है, ठीक है, ही इज़ माई फादर होगा। सिनोनिम्स मीन क्या होता है? वर्ड और phrase that means exactly और nearly same, similar words, opposite words और नन ऑफ these. इसका रियल मीन होगा, सिनोनिम्स का मतलब होता है अ वर्ड और phrase that means exactly और नियरली सेम, मतलब वो वर्ड या फ्रेज यूज़ करें जो एग्जैक्टली मतलब सामने वाले सिनो वर्ड का मीनिंग हो या फिर नियरली कुछ ना कुछ सेम हो, ठीक है। Which is the which is gravity, what is gravity dot dot dot, put correct punctuation, exclamation, question mark, full stop या फिर डैश। तो इसमें कौन सा होगा? जब वर्ड से यूज हो, W H W H question start होता है तो क्वेश्चन मार्क लग जाता है। इसमें बी ऑप्शन सही, क्वेश्चन मार्क यहाँ पे लग जाएगा, ठीक है। क्या लगेगा? क्वेश्चन मार्क बी ऑप्शन लगेगा। अब ये क्वेश्चन मार्क कहाँ कहाँ लगता है? डब्ल्यू एच फॉर्म वाले में। डब्ल्यू एच फॉर्म वाले में कौन होता है? व्हाट, ठीक है, which, where, how, whom, वाई, हु, इन सब में क्वेश्चन मार्क लास्ट सेंटेंस खत्म होने के बाद लगता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है I dot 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 run faster than Rahul, fill in the blank by correct. तो यहाँ पर क्या है तो कंपेयर कर रहा है, क्या है, कंपेयर कर रहा है, एम डू इज कैन, तो यहाँ पर कैन यूज हो जाएगा। I can run faster than Rahul, मैं अगर राहुल से ज़्यादा तेज़ दौड़ सकता हूँ, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है डिले मीन क्या होता है, डिले का माने क्या होता है, late in the time, in time, after time, before time. ये होता है कि आफ्टर आफ्टर टाइम डिले जब होगा वो लेट इन द टाइम होगा, टाइम के समय पर लेट हो जाना, ठीक है, टाइम पर लेट होना। आप किसी को क्या है तो सात बजे का वक्त दिए में आप पहुंचते सात तीस में, सात पंद्रह में, तो ये टाइम में लेट हो रहे हैं। सात बजे आप टाइम दिया, उस टाइम में आप लेट हो गए, लेट इन द टाइम होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है people is in olden days worship dot dot dot, क्या होगा यहाँ पे, तो use to, to used, not, none of these. तो इसमें जो यूज होगा अब वो कौन होगा, वो होगा use to. People in olden olden days use to worship nature, मतलब कुदरती को वो पहले पूजते थे, पूजा करते थे, worship. We get news from dot dot complete the sentence, इस सेंटेंस को कंप्लीट करना है। तो we get the news from, हम लोग कहते तो समाचार कहते तो अखबार से प्राप्त करते हैं, अखबार से पाते हैं, तो न्यूज़पेपर सी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है वेयर आर यू, आप कहाँ हो, dot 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 where are you, आप कहाँ हो, डॉट डॉट डॉट। आप तो आप ये complete the sentence, gone, went, going to, तो जब इसमें बी बी यूज हो जाएगा, वेयर आर यू गोइंग, आप कहाँ जा रहे हैं, ठीक है। वेयर से स्टार्ट है तो क्वेश्चन मार्क लगा हुआ है, आप देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है टीचिंग एप्टीट्यूड हिस्सा बी, जिसमें तीस क्वेश्चन होंगे। ये टीचिंग एप्टीट्यूड तदरीसी रुझान है, इसमें आपके आप एक मुअल्लिम बनने जा रहे हैं तो एक मुअल्लिम को कैसा किरदार होना चाहिए, किस तरीके से एटीट्यूड होनी चाहिए, किस तरीके से ज़हनी सलाहियत आपकी होनी चाहिए, क्या तदरीसी रुझान आपका रुझान है कि नहीं तदरीस में, क्या आप एक मुअल्लिम बन रहे हैं तो पेशा वराना बन रहे हैं, तो इसमें क्या आपकी दिलचस्पी है कि नहीं, कि या फिर कैसे ऐसे ही डायरेक्ट आप देने आ रहे हैं, तो ये सारी चीज़ें आप देख सकते हैं। तो इसमें मैं स्टार्ट करता हूँ फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ। मुअल्लिम का सबसे अहम काम होता है, क्या काम होता है? तदरीसी तजुर्बात फराहम करना, तलबा को खामोश करना, तलबा का ख्याल करना, इम्तिहान लेना। तो ये इसमें क्या है, इसमें हम करते हैं तदरीसी तजुर्बात फराहम करते हैं। क्या करते हैं? तदरीसी तजुर्बात हम फराहम करते हैं। एक मुअल्लिम का सबसे अहम काम होता है तदरीसी तजुर्बात फराहम करना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है जवाहर नवोदय विद्यालय का के क़याम का मकसद क्या है, उसके क़याम का क्या मकसद है, क्यों बनाई है? स्कूल की तादाद में इजाफा करना, देही रूरल इलाकों में तलबा को मयारी तालीम फराहम करना, तालीम में ज़ायगी ज़ायगी को रोकना या फिर इल्म फैलाना। तो ये होता है कि देही रूरल इलाकों में इल्म हासिल कराना। नवोदय विद्यालय की स्टार्टिंग नाइनटीन एट्टी सिक्स में हुई थी। कब से हुई थी?
नाइनटीन एट्टी सिक्स में इसका स्टार्टिंग हुआ था, ठीक है, नवोदय विद्यालय का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राइमरी सतह पर तलबा को किस ज़बान में तालीम देनी चाहिए? मादरी ज़बान, कौमी ज़बान, इलाकाई ज़बान, अंग्रेज़ी ज़बान। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि मादरी ज़बान में आपको देनी चाहिए। वो जिस लैंग्वेज को सीख सकता है माँ से, वो माँ से जिस लैंग्वेज में वो गुफ्तगू कर सकता है, जिस ज़बान में गुफ्तगू कर सकता है, जिस ज़बान को आसानी तरीके से हासिल कर सकता है, उसके जहन पर नक्श किया जा सकता है, तो वो ज़बान हमें चाहिए कि तदरीस उसी ज़बान में देनी चाहिए। अगर आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगर आपका बयक बैक वक्त चार पेशों में इंतखाब हो जाए, मतलब आपका रैंडमली आपका चार प्रोफेशन में कहते हो आपका कहते हो नौकरी हो, तो आप किस पेशे में शामिल होंगे? मुअल्लिम, इंस्पेक्टर, फ़ौज और बैंक। तो हम मुअल्लिम के लिए एग्ज़ाम दे रहे तो हमें जहन में रखना चाहिए कि एक मुअल्लिम के बारे में ही पूछ सकता है, तो हमें मुअल्लिम पेशा वराना चूज़ करना चाहिए। आप अगर इंस्पेक्टर, फ़ौज और बैंक में चूज़ कर लेंगे तो वो समझ जाएंगे कि आपकी दिलचस्पी मुअल्लिम बनने में नहीं है। तख्ता स्याह लिखते वक्त सबसे ज़्यादा अहम क्या होता है? अच्छा ख़त, वाज़ेह और सही लिखाई, बड़े हुर्फ में लिखना, खूबसूरती। तो तख्ता स्याह पे हम लिखते हैं तो उस पर वाज़ेह और सही लिखाई होनी चाहिए, जो बच्चे को हर्फ भी सही दिखाई दो, सही लिखाई राइटिंग भी हो, और वाज़ेह कर देना चाहिए कि क्या लिख रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगर कोई तालिब इल्म स्कूल ताख़ीर आए तो आप क्या करेंगे? अगर कोई बच्चा स्कूल लेट आ रहा है तो क्या करेंगे? उसके सरपरस्त को इत्तला करेंगे, उसे सज़ा देंगे, वजह जानने की आ, कोशिश करेंगे या फिर नज़रअंदाज करेंगे। तो सी ऑप्शन बिल्कुल राइट है, वजह जानने की कोशिश हम करेंगे। तलबा के सीखने के अमल की कमज़ोरी दूर करने के लिए आप क्या करेंगे? ज़्यादा होमवर्क देंगे, लाइब्रेरी में मुताला कराएंगे, ट्यूशन लगाने का मशवरा देंगे, तशख़ीसी तदरीस का तरीक़ा इख्तियार करेंगे। तो उसे तशख़ीसी तदरीस का इख्तियार करेंगे, डायग्नोस्टिक टीचिंग देंगे कमज़ोरी दूर करने के लिए कि बच्चा आखिर क्यों नहीं दिलचस्पी ले रहा है, कमज़ोरी क्या है, किस तरीके, क्या जहन जहन कितने जहन तक वो जहन क्या है उसकी सलाहियत है, वो कितने कहते तो लो पॉइंट से वो समझ सकता है, बेसिक कितना समझ सकता है, वहाँ से उसे हाई की तरफ लेकर के आना है। तो वो सारी चीज़ें एक मुअल्लिम डायग्नोस्टिक टीचिंग से अपने तरीके से उसे समझ सकता है, ठीक है। स्कूल के मेयार तालीम की जांच का बेहतरीन पैमाना क्या है? तलबा की सलाहियत, नताइज, स्कूल में मौजूदा वसाइल, तदरीसी मुआवनात, क्लासरूम का इंतज़ाम। तो हम जो कहते हैं तदरीसी मुआवनात जो होता है, ठीक है, उससे हम पैमाना कर सकते हैं, ठीक है। स्कूल की स्कूल स्कूल का तालीमी मेयार मुनहसर होता है, किस पर मुनहसर होता है? तालीमी वसाइल फ़राहम करना, माली वसाइल फ़राहम करना, नकल करवाना, असातिज़ा की तालीमी व फ़नी मेयार पर। तो ये होता है स्कूल के तालीमी मेयार मुनहसर होते हैं, वो क्या तो तालीमी वसाइल की फ़राहमी नहीं, ये होता है असातिज़ा की तालीमी व फ़नी मेयार, उसकी जो क्या तो अपनी स्किल होती है उस पर वो मुनहसर करता है, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, लड़कियों की तालीम को अहमियत देना चाहिए क्योंकि लड़कियों लड़कियां लड़कों से ज़्यादा ज़हन होती है, लड़कियों की तादाद कम है, लड़कियों के साथ नाइंसाफ़ी होने अजाफ़ी नाइंसाफ़ी हुई, एक लड़के की तालीम एक लड़की की तालीम एक ख़ानदान को तालीम है। तो इसका सही ऑप्शन है वो डी है। एक लड़की जो होती है ना वो एक ख़ानदान को तालीम दे सकती है, अगर वो पढ़ी लिखी हैं तो एक क्या है तो अच्छे खासे घर को चला सकती हैं, अपने आने वाले बच्चों को जो परवरिश करेंगी वो अच्छे तरीके से कर सकती हैं। तो सबसे पहला दर्स जो बच्चे का होता है ना वो माँ की गोदी होती है, तो एक अच्छे क्या है तो तालीम एक ख़ानदान को तालीम दे सकती है। तालीम का मकसद क्या होना चाहिए? इम्तिहान में कामयाबी हासिल करना, मुलाजमत हासिल करना, अमली ज़िंदगी के लिए तलबा को तरफ पढ़ना लिखाना सिखाना, अमली ज़िंदगी के लिए तलबा को तैयार करना, ठीक है, कि जो ज़िंदगी मिली है उसमें किस तरीके से वो पेश आ सकते हैं, कैसा कर सकते हैं, ठीक है, इन सब चीज़ों को। एक मिसाली मुअल्लिम वो है जो निसाब मुकम्मल करे, तलबा की मदद करे, तलबा दोस्त फ़िलासफ़र नुमाया, सख्त नज़्म ज़ब्त कायम करे। तो सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। ये ऑप्शन जो है तलबा का दोस्त, फ़िलासफ़र और रहनुमा हो। एक मिसाली मुअल्लिम वही हो सकता है जो अच्छा रहनुमा भी हो, तलबा का दोस्त भी हो, और फ़िलासफ़र भी हो, उसे समझा भी सके, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उस वक्त हमारे मुल्क में किसी आ, की किस तालीमी पॉलिसी पर अमल हो रहा है? इस वक्त जो है वो दरसियाती खाका 2005 पर हो रहा है, ठीक है। तालीमी अमल में मरकूज़ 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 तवज्जो किस ज़ात से होनी चाहिए? वालिद की, वालदा की, तालिब इल्म की, मुअल्लिम की। तो तालीमी अमल में मरकूज़ तवज्जो ये होनी चाहिए मुअल्लिम की, सॉरी इसमें वालदा की होनी चाहिए, ठीक है। मरकज़ तवज्जो जो होता है वो वालदा की होनी चाहिए, वालदा को देख रेख करनी चाहिए बच्चे की। तलबा को घर का काम देने का मकसद क्या होता है? उन्हें घर में मसरूफ़ रखना, घर पर मुताला करने की आदत डालना, मुकाबला आराई का फ़रोग़, मुअल्लिम का बोझ कम होना। तो घर पर मुताला करने का आदत डालना ये मकसद होता है होमवर्क देने का। एक तालिब इल्म की नाकामी दरअसल नाकामी है तालिब इल्म की, दरसी किताबों की, मुअल्लिम की और निज़ाम तालीम की। तो ये मुअल्लिम की नाकामी है कि एक तालीमी एक, एक तालिब इल्म अगर नाकाम होता है तो वो मुअल्लिम की नाकामी है कि किस तरीके से उन्हें तदरीस नहीं दे पाए, आखिर आपको क्यों नहीं समझ पाए, तालिब इल्म क्यों नहीं समझ पाए, किस तरीके से आपने तदरीस दिया, ये सारी चीज़ें मुअल्लिम के सर पर आती हैं। मुअल्लिम की कामयाबी मुज़म्मर होती है तलबा के आला कारकर्दगी के मुज़ाहिरा से, ज़ाती किरदार से, बेहतर तदरीस से, ज़ायद तदरीस का काम के। तो ये जो बेहतर तदरीस होता है मुअल्लिम की कामयाबी का मुज़म्मर होती है, ठीक है। आप के शहर में आपके शहर में ज़ैल की चार सरगर्मियों में आप कहाँ शिरकत पसंद करेंगे? मेले में, खेल के मुकाबले में, किताबों की नुमाइश में, सर्कस में। तो आप एक मुअल्लिम हैं तो आपको बेहतर है कि किताबों की नुमाइश में ही आप जा सकते हैं, मेले और खेल में आपको बिल्कुल नहीं, और न सर्कस में।
देखिए किस तरीके से आपको पूछना चाह रहा है, अब वो आप जानना चाह रहा है आपके रुझान को। आपकी तदरीस के दौरान तालिब इल्म गैर मुताल्लिक़ सवाल पूछे तो आप क्या करेंगे? आपसे अगर कोई कहे तो आप जिस चैप्टर को पढ़ा रहे हैं उससे अगर उस लेसन से हट करके आपसे कोई सवाल करता है, उस मजमून से हट करके, तो उसे क्या करेंगे? ए ऑप्शन उसे डांट कर चुप कराएंगे, बी ऑप्शन उसे मौजू से मुतालिक सवाल करने के लिए आमादा करेंगे, उसे सज़ा देंगे या क्लास ख़त्म होने पर जवाब देंगे। तो सही ऑप्शन है वो बी करेंगे, उसे मौजू से मुतालिक सवाल करने के लिए आमादा करेंगे, उसे अपने चैप्टर की तरफ लेकर के आएंगे, उसके जहन को, वो जो भटक रहा है उसे नहीं भटकने देंगे। अगर आपको D.El.Ed करने के बाद भी मुलाजमत न मिले तो आप क्या करेंगे? निजी ट्यूशन शुरू करेंगे, मुलाजमत हासिल करने का इंतज़ार करेंगे, तजारत करेंगे या पेशा मुअल्लिम से वाबस्ता होने के लिए मुसलसल कोशिश करेंगे। तो ये पेशा मुअल्लिमी से वाबस्ता होने के लिए मुसलसल कोशिश करते रहेंगे। D.El.Ed होता है डिप्लोमा इन एलिमेंट्री Education, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक मुअल्लिम अपने तलबा में किस तरह की तहरीक पैदा कर सकता है, मोटिवेशन कैसे डाल, इनाम देकर, मुनासिब रहनुमाई के ज़रिए, मिसालें देकर, क्लास में तकरीर करके। तो मुनासिब रहनुमाई के ज़रिए हम इन्हें कर सकते हैं, ठीक है। हम रहनुमा बनेंगे इनके तो इन्हें मोटिवेशन भी दे सकेंगे, इन्हें किस तरीके से पढ़ना चाहिए, क्या करना चाहिए, ये सारी चीज़ें एक मुअल्लिम देता है। एक कहे तो तालिब इल्म का मेयार जो बनाता है वो एक मुअल्लिम ही होता है। अगर आपका कोई तालिब इल्म आपकी इज़्ज़त ना करे तो आप क्या करेंगे? मतलब होता है कोई कोई बच्चे कि आपकी इज़्ज़त ना करें, बहुत बेकार है टीचर, ये वो मारते हैं, तो ऐसे बहुत सारी चीज़ें होती है, तो उसे नज़रअंदाज करेंगे, उसे इज़्ज़त करने पर मजबूर करेंगे, उसकी शिकायत करेंगे, उसे इम्तिहानात में कम नंबर देंगे। तो हम बिल्कुल करेंगे कि उसे नज़रअंदाज करेंगे, एक दिन यकीन है कि वो सही हो जाएगा। आपके बारे में आपके बार बार बुलाने पर किसी तालिब इल्म का सरपरस्त आपसे मुलाकात के लिए ना आए तो आप क्या करेंगे? मतलब जो सरपरस्त है आप उसे बुला रहे हैं तो नहीं आना तो क्या करेंगे? तालिब इल्म को नज़रअंदाज करेंगे, सरपरस्त को फ़ोन करके गुस्सा करेंगे, उसके घर जाकर मुलाकात करेंगे, तालिब इल्म को सज़ा देंगे। तो सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है, उसके घर जाकर मुलाकात करेंगे कि आखिर क्या बात है कि आप नहीं मिलना चाह रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तलबा की तवज्जो को तदरीसी अमल पर मरकूज़ रखने के लिए एक मुअल्लिम को क्या करना चाहिए? तलबा की तवज्जो तदरीस पर अमल पर मरकूज़ रखने के लिए बोर्ड का इस्तेमाल, तलबा से सवालात, कहानी सुनाना, लतीफ़ा। तलबा से हम बिल्कुल बीच बीच में कभी कभी हम सवालात करेंगे जो हम पढ़ा रहे हैं। एक मुअल्लिम के लिए ज़रूरी है कि वो क्लास में नब्ज़ ज़ब्त कायम करें, वक्त पर स्कूल आएँ, तलबा की मुश्किलात हल करें, एक उसूली शख्स हो। तो क्लास में नज़्म ज़ब्त एक मुअल्लिम के लिए ज़रूरी है कि क्लास में नज़्म ज़ब्त हो, ठीक है। नज़्म ज़ब्त भी होना चाहिए, वक्त पर स्कूल भी आना चाहिए, तलबा की मुश्किलात को हल करना चाहिए, ठीक है कि नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तलबा को स्कूल में खेल के मौके फ़राहम करने चाहिए, क्योंकि खेल क्यों फ़राहम करना चाहिए? तलबा की जिस्मानी सेहत अच्छी होती है, खाली घंटे गुजारने के लिए ज़रूरी है, असातिज़ा को आराम मिलता है, इनमें बाहमी तआवुन और जिस्मानी तवाज़ुन पैदा होती है। तो डी ऑप्शन बिल्कुल सही है।
बाहमी तआवुन भी होती है और जिस्मानी तवाज़ुन भी होती है। जब जहन तेज़ होता है, जहन क्या तो सारी चीज़ें दौड़ता रहता है, खेल से भी जहन की क्या तो थिंकिंग पावर जो होती है, सोचने की सलाहियत जो होती है वो बढ़ती है, जिस्मानी सलाहियत भी बढ़ती है। तो सारी चीज़ें एक तंदुरुस्त क्या तो इंसान जो होता है वो सब कुछ सीखता है। तो खेलना भी चाहिए, वक्त पर तालीम हासिल भी करनी चाहिए, सारी चीज़ें वक्त पर करनी चाहिए। बच्चे की सबसे पहली दरसगाह होती है माँ की गोद, बाप की शफ़क़त, मकतब, स्कूल। माँ की गोद पहली दर्स होती है, ठीक है। मुअल्लिम का काम है, मुअल्लिम का क्या काम है? तलबा को मालूमात फ़राहम करना, तलबा की तालीम व तरबियत करना, तलबा को सज़ा देना, तलबा का इम्तिहान, तालिब को तालीम व तरबियत करना, ठीक है। आपको तदरीस की पेशे से दिलचस्पी है क्योंकि इसमें तातीलात ज़्यादती होती है, इसमें कम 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 काम ज़िम्मेदारी होती है, इसमें कम काम ज़िम्मेदारी होती है। आप ज़ाती रुझान रखते हैं, इसमें कम काम करना होता है। सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। आप ज़ाती रुझान रखते हैं कि हाँ मेरी ख्वाहिश है कि मैं एक टीचर बनूँ, एक मुअल्लिम बनूँ और एक क्या तो समाज का मेयार बनूँ, कौम व मिल्लत के कुछ क्या तो अच्छा कर सकूँ कौम मिल्लत के लिए, इस मुल्क का मेयार बनूँ। तो ये सारी चीज़ें ख्वाहिशें आती रहती हैं, ठीक है। D.El.Ed के कोर्स करने के बाद मुअल्लिम दौरान मुलाज़मत तरबियत की ज़रूरत होती है। मुझे इससे इत्तफ़ाक़ नहीं। मुअल्लिम को जदीद तहक़ीक़ात से आगाह होना ज़रूरी, इस बहाने स्कूल से छुट्टी मिल जाती है, नए लोगों से मुलाकात होती है। तो मुअल्लिम को जो जदीद तहक़ीक़ात से आगाह होना ज़रूरी है, ठीक है। नेक्स्ट है मेंटल एबिलिटी, ज़हनी सलाहियत, जो आपको मैं बता दिया हूँ तीस नंबर के ये होंगे, ठीक है। इसमें क्या है, आदाद से सीरीज़ को मुकम्मल कीजिए। तो एक है, तीन है, पाँच है, इसके बाद क्या होगा? एक में हम दो जोड़ेंगे तो तीन, तीन में दो जोड़ेंगे तो पाँच, पाँच में दो जोड़ेंगे तो सात, बी ऑप्शन सही है। चार, नौ, सोलह और आगे क्या होगा? देखिए दो का स्क्वायर है, दो का स्क्वायर चार, ठीक है, तीन का स्क्वायर नौ, चार का स्क्वायर सोलह, तो पाँच का स्क्वायर पच्चीस। सी ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट है एक सौ, चार सौ, नौ सौ डॉट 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 क्या होगा? एक सौ है ये तो एक सौ, उसके बाद दो सौ का दो का सौ का दूना दो सौ दूना चार सौ, तीन सौ दूना छः सौ, उसके बाद तीन चार सौ गुना सोलह सौ, ठीक है। एक सौ है तो एक सौ को हम चार सौ गुना किए, चार सौ तो जो है दो सौ का दूना है, ठीक है। पचास दूना सौ, सौ दूना एक सौ कहीं एक सौ है ना, दो सौ दूना चार सौ, तीन सौ तिया नौ सौ और चार सौ चौका सोलह सौ। ये ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। इसमें है कि सवालिया अलामत के जगह पर मुनासिब क्या होगा? डॉट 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 रियासत रियासत मुल्क। तो पहले क्या होता है, शहर होता है, शहर से तालुका देहात, ये जो तालुका होगा, तालुका से रियासत बनेगा, रियासत से मुल्क बनेगा। भूख ग़िज़ा, भूख जब लगती है तो ग़िज़ा लेते हैं, तो नींद जब थकन होती है तो वो नींद देती है, ठीक है। नेक्स्ट है डॉट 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 लफ्ज़ गहराई कुआं, तो ये जो होता है गहराई जो होता है वो कुआं है, तो अल्फाज से ही लफ्ज़ निकलते हैं। किताब, किताब जो बनाता है वो लफ्ज़ से ही बनाता है, गहराई से कुआं बना होता है, ठीक है। जेल मक्के, जेल मक्की मरबा में बाहर लिखते हुए आप इसमें देख सकते हैं। तो इसमें क्या है ऑप्शन आप देखें, एक चार दो तीन दस है बीच में, दो पाँच तीन चार अट्ठाईस है, तो इसमें क्या आएगा? तो जैसे हम देख सकते हैं तीन दो पाँच एक छः चार दस बीच में, चार तीन सात दो नौ पाँच चौदह दूना अट्ठाईस, दस एक ये दस, चौदह दूना अट्ठाईस, तो पाँच चार नौ चार, पाँच चार नौ, नौ तीन बारह छः, अठारह दूना छब्बीस, अठारह दूना छः, अठारह तिरिक चौवन, यहाँ पर कितना आ जाएगा चौवन आ जाएगा, ठीक है। वैसे ही इसमें है एक दो चार तीन, ठीक है। तो आप देख सकते हैं, अब देखिए यहाँ पर, यहाँ पे पाँच के स्क्वायर पच्चीस, छत्तीस, सोलह, नौ, नौ छः पंद्रह छः, इक्कीस पाँच, छब्बीस के छः हासिल दो, दो चार तीन सात एक आठ। अब बता दूं मैं आपको, चार का स्क्वायर कितना होगा आठ, तीन का स्क्वायर नौ, दो का स्क्वायर चार और एक का स्क्वायर एक, तो चार चौका सोलह, सोलह नौ, नौ छः पंद्रह, सोलह नौ पच्चीस, पच्चीस चार उनतीस एक तीस हो गया। सबके स्क्वायर का जोड़ है तीस, तो इसमें भी सबके स्क्वायर का जोड़ कितना हो जाएगा चार चौका सोलह, सोलह और पाँच पचे पच्चीस, सोलह पच्चीस हो जाएगा इकतालीस, इकतालीस और नौ हो जाएगा पचास और चार चौवन, बी ऑप्शन सही है, ठीक है। इसमें हम देख सकते हैं चार तीन दो एक, दस का आधा पाँच हो जाता है, नौ आठ सत्रह सात, नहीं आप ऐसे ही देख सकते हैं, बना सकते हैं, थोड़ा जहन लगाइए, ठीक है ना। इसी तरीके से ये बहुत सारी चीज़ें हैं आप बना सकते हैं इसको लेकर के, ठीक है ना। ये सारी चीज़ें हैं, इसमें बहुत वक्त लगेगा तो इसलिए मैं नहीं बनाया हूँ।